इस वीडियो में हम न्यूटन के फ़र्स्ट लॉ के बारे में पढ़ेंगे और यहाँ पे हमने न्यूटन का फ़र्स्ट लॉ लिख लिया है। तो आइए इसे पढ़ते हैं। Every body continues to be in its state of rest or of uniform motion in a straight line unless compelled by some external force to act otherwise. अब ये तो बहुत बड़ा सेंटेंस था, इसका मतलब क्या हुआ? तो आइए देखते हैं इसका मतलब। Every body continues to be in its state of rest. तो मान लीजिए कि आपके पास एक लेक है, एक तालाब है जो कि जम गया है, ठंड के कारण जम गया है, और इसके ऊपर हम एक आइस का क्यूब रख देते हैं। ठीक है, ये है हमारा आइस का क्यूब, और ये जो आइस का क्यूब है ये यहीं पे रखा हुआ है, इस पर कोई फोर्स एक्ट नहीं कर रही है, कोई इसे छेड़ नहीं रहा है। तो न्यूटन ये बोल रहे हैं कि ये जो आइस का क्यूब है ये अपनी स्टेट स्टेट ऑफ़ रेस्ट में ही रहेगा जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स एक्ट नहीं करे, जब तक कि उसे कोई पुश या पुल नहीं मिले। यही आपने सीखा होगा ना अपने लोअर क्लासेस में फोर्स के बारे में। फोर्स इज़ अ पुश और अ पुल। अगर कोई इसे ढकेले नहीं या कोई इसे खींचे नहीं तो ये आइस का ब्लॉक जो है सदियों तक यहीं पड़ा रहेगा। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि जब भी इस पे फोर्स लगे तो ये मूव करने लगेगा? तो आइए एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। मान लीजिए आप इस ब्लॉक को राइट साइड में पुश कर रहे हैं, ढकेल रहे हैं, और मैं जो हूँ लेफ़्ट साइड से इस ब्लॉक को ढकेल रहा हूँ, और हम दोनों जो है बराबर ताकत के साथ इस ब्लॉक को ढकेलने की कोशिश कर रहे हैं। तो क्या आपको लगता है कि ये ब्लॉक अब मूव करेगा? नहीं ना, क्योंकि हम दोनों एक दूसरे के फोर्स को काट रहे हैं, और इस टाइप के फोर्सेस को बोलते हैं बैलेंस्ड फोर्सेस। बैलेंस्ड फोर्सेस, ये दोनों फोर्सेस एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं, इसलिए ये ब्लॉक नहीं मूव करेगी। लेकिन अगर अब एक तीसरा दोस्त आ गया और वो जो है वो इस डायरेक्शन से एक और फोर्स लगाने लगा, तो अब जाके ये जो ब्लॉक है ये मूव करने लगेगी, क्योंकि अब ये फोर्सेस हो गए अनबैलेंस्ड। सो अगर किसी बॉडी जो कि स्टेट ऑफ़ रेस्ट में उस पर अगर अनबैलेंस्ड फोर्सेस लगें तो वो बॉडी जाके अपना स्टेट छोड़ देगी, वरना वो बॉडी उसी स्टेट में कंटिन्यू करेगी रहने के लिए। और यही बोल रहे हैं न्यूटन भाई साहब, और ये हैं हमारे न्यूटन भाई साहब, लंबे बालों वाले। तो आपको ये लग रहा होगा कि ये भाई साहब न्यूटन है और ये न्यूटन का लॉ, तो फिर ये तस्वीर किसकी जो कि इतनी बड़ी सी तस्वीर है? तो ये जो है ये है गैलीलियो, गैलीलियो, और ये भी अपने ज़माने के बहुत बड़े साइंटिस्ट थे। और असल में ये जो लॉ है ये है लॉ ऑफ इनर्शिया, जो कि इन्होंने ही सबसे पहले दिया था। और इसका श्रेय हम न्यूटन को भी देते हैं, क्योंकि न्यूटन ने इस लॉ के साथ साथ और भी बहुत सारी लॉ बनाई जिसको कि उन्होंने अपने बुक प्रिंसिपिया में छापा था, और उस लॉ की मदद से बहुत लोगों ने मोशन के बारे में बहुत कुछ जाना है। इसलिए इसका श्रेय जो है गैलीलियो और न्यूटन को दोनों को दिया जाता है। तो आइए अब इस लॉ के दूसरे हिस्से के बारे में समझते हैं। अभी तक तो हमने बस पहला हिस्सा देखा था, और वो क्या है कि every body continues to be in state of rest. कोई भी वस्तु अपने स्टेट ऑफ रेस्ट में कंटिन्यू करेगी रहना, unless compelled by some external force, unless कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगे। और वो एक्सटर्नल फोर्स कैसा होना चाहिए? वो होना चाहिए अनबैलेंस्ड फोर्स। अगर वो बैलेंस हुआ तो वो नहीं मूव करेगा।
और इसका सेकेंड पार्ट ये है कि every body continues to be in its state of uniform motion in a straight line unless compelled by some external force. तो अब ये चीज़ जो है ये समझने में थोड़ी सी दिक्कत करती है, तो ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे न्यूटन ये कह रहे हैं कि अगर कोई बॉडी है जिसका कि स्टेट जो है यूनिफॉर्म मोशन का है, और यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है? यूनिफॉर्म मोशन होता है कांस्टेंट वेलोसिटी, और यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन होता है कांस्टेंट एक्सेलरेशन। तो अगर कोई बॉडी कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रही है स्ट्रेट लाइन पे, तो वो जो है अपना स्टेट नहीं छोड़ेगी, हमेशा उसी वेलोसिटी से चलती ही चली जाएगी जब तक कि उस पर एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगे। तो यहाँ पे अगर इस हम आइस के ब्लॉक को ढकेल दें और ढकेल के छोड़ दें, तो जैसे ही आइस का ब्लॉक हमारे हाथ को छोड़ेगा वैसे ही उसकी वेलोसिटी कुछ होगी, मान लीजिए पाँच मीटर पर सेकंड। तो न्यूटन के अनुसार ये जो आइस का ब्लॉक है ये हमेशा पाँच मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी के साथ चलता ही रहना चाहिए, ये कभी रुकना नहीं चाहिए। लेकिन ये तो हमें पता है ये आइस का ब्लॉक जो ये आगे जाके रुक जाएगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि ये चलता रहे। अगर हम किसी बॉल को ऊपर उछाल रहे हैं तो जैसे ही बॉल हमारा हाथ छोड़ती है तो मान लीजिए उसकी वेलोसिटी कुछ दस मीटर पर सेकंड होगी। तो न्यूटन के अनुसार वो बॉल हमेशा ऊपर 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी के साथ चलती रहनी चाहिए, कभी रुकनी ही नहीं चाहिए। लेकिन हमें पता है कि बॉल की वेलोसिटी जो है कम होती रहेगी और फिर वो नीचे गिरने लगेगी एक टाइम के बाद। अगर हम किसी बॉल को ज़मीन पर लुढ़काएं तो भी यही हाल होता है, बॉल जो है धीरे धीरे जाके रुक जाती है। तो ऐसा हो क्या रहा है? तो देखिए न्यूटन के अनुसार ये सारी वस्तुएं जो है रुक रही हैं, इसका मतलब कि इन सब में कोई एक्सटर्नल फोर्स है, और ये सही बात भी है, क्योंकि देखिए ये जो आइस है ये बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही चिकना दिख रहा है हमें दूर से, लेकिन अगर हम इसमें जूम इन करेंगे, माइक्रोस्कोपिक लेवल पे जाएंगे, तो आपको जो है वाटर के मॉलिक्यूल्स एक लैटिस बनाता हुआ दिखाएंगे, और वो जो लैटिस है वो थोड़ा खुरदुरा सा होगा। ये हो गया ऊपर के ब्लॉक का लैटिस मान लीजिए, और नीचे वाला जो सरफेस है इसको हम जूम करके आपको दिखा रहे हैं, और नीचे वाली जो सरफेस है वो भी कुछ खुरदरी सी होगी, उसकी भी लैटिस। और ये जो है आपस में रगड़ेंगे और एक फोर्स क्रिएट करेंगे, और इस फोर्स को हम बोलते हैं फ्रिक्शन फोर्स। और यही फोर्स जो है ये बॉडी के मोशन को अपोज करेगा, बॉडी को रोकने की कोशिश करेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे एयर भी तो है, एयर के मॉलिक्यूल्स हैं यहाँ पे। अब एयर के मॉलिक्यूल्स यहाँ पे रैंडम मोशन कर रहे हैं और आपका ये जो ब्लॉक है ये जैसे ही आगे जाएगा ये उनसे टकराएगा, और अगर टकराएगा तो ये एयर के मॉलिक्यूल्स से रोकने लगेंगे, और इसलिए ये जो ब्लॉक है आगे जाके रुक जाता है। सिमिलरली अगर आप बॉल को ऊपर फेंक रहे हैं, किसी बॉल को ऊपर उछाल रहे हैं, तो क्या हो रहा है कि उसे ग्रेविटी नीचे खींच रही है, एक फोर्स ग्रेविटी की है, और एयर रेजिस्टेंस भी तो है, हवा के जो पार्टिकल्स हैं वो भी उसे टकरा रहे हैं और उसे आगे जाने से रोक रहे हैं। तो इन सब चीज़ों के कारण बॉल जो है ऊपर जाके नीचे गिर जाती है। अगर आप बॉल को रोल कर रहे हैं ज़मीन पर तो भी फ्रिक्शन के कारण थोड़ी देर बाद बॉल रुक जाती है। तो गैलीलियो ने सोचा कि अगर मैं किसी बॉल को किसी ऐसे जगह पे फेंकूं जहां पे कोई फ्रिक्शन नहीं हो, कोई एयर रेजिस्टेंस नहीं हो, कोई ग्रेविटी भी नहीं हो, तो ये जो बॉल है जिस वेलोसिटी से भी फेंकी जाएगी उसी वेलोसिटी से वो सदियों तक चलती रहेगी बिना रुके एक लाइन में।
और ये चीज़ उस सदी में सोच पाना बिना किसी यंत्र की मदद से खुद में ही बहुत बड़ी बात थी। और शायद गलीलियो ये बात इसलिए सोच पाए क्योंकि वो बहुत सालों से प्लैनेट्स का अध्ययन कर रहे थे, प्लैनेट्स को सूरज का चक्कर काटते हुए देख रहे थे। और उन्होंने ये सोचा होगा कि प्लैनेट्स तो बहुत सालों से ये चक्कर काट रहे हैं और इनकी स्पीड कभी कम होती ही नहीं, तो ऐसा क्यों हो रहा है? और शायद उन्हें लगा होगा कि क्योंकि बाहर स्पेस में कोई फ्रिक्शन नहीं है, कोई एयर रेजिस्टेंस नहीं है, तो इसलिए इनकी स्पीड जो है कभी कम नहीं हो रही है, सिर्फ और सिर्फ इनकी डायरेक्शन बदलती है, वो भी ग्रेविटी के कारण। और इसी की मदद से उन्होंने ये लॉ ऑफ इनर्शिया हमें दिया। और इस लॉ ऑफ इनर्शिया के हिसाब से जो स्टेट ऑफ रेस्ट है और स्टेट ऑफ यूनिफॉर्म मोशन है, इसमें कोई भी अंतर नहीं है। इसी को समझने का एक सरल तरीका है। मान लीजिए कि एक एरोप्लेन है, इसे बना लेते हैं और आप इस प्लेन के अंदर हैं और ये जो प्लेन है ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है। इसकी सारी खिड़कियां भी बंद हैं और इसके इंजन का आपको आवाज़ भी सुनाई नहीं दे रहा है और कोई कंपन भी नहीं है इस प्लेन में। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आप बता सकते हैं कि आपकी प्लेन चल रही है या रुकी हुई है, तो क्या आप ये बता पाएंगे? क्या आप ये डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि ये प्लेन हवा में कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है या फिर ये प्लेन ज़मीन पे खड़ी है? ये बताना आपके लिए नामुमकिन हो जाएगा। और इसलिए हम कहते हैं कि जो स्टेट ऑफ रेस्ट है और state of uniform motion, constant velocity वाला मोशन, वो बिल्कुल ही बराबर है एक दूसरे के।